आठ चार सौ चार सौ चार सौ। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब आपका Maths, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का सवाल हो, आपके हर क्वेश्चन हर डाउट का मिलेगा तुरंत सॉल्यूशन, वो भी सीधा आपके व्हाट्सअप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का आठ चार सौ चार सौ चार सौ व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की फ़ोटो खींचिए और उसे crop कीजिए और 5 second में उस क्वेश्चन का Video Solution आपको मिल जाएगा। क्लास छः से बारह IIT, JEE, NEET, CBSE board और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubt को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन। नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के छात्र हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको अर्धवार्षिक परीक्षा half yearly exam 2021-22 के लिए कक्षा 10 गणित का एक ऐसा पेपर बताने वाला हूं जो आपके इस बार half yearly exam 2021 में 101% आने वाला है। तो इस पेपर को आपको अच्छे से तैयार करना है और इस पेपर में जितने भी आपके क्वेश्चन दिए गए हैं ऑल क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो पूरा पेपर आपको अच्छे से तैयार करना है। और इस पेपर में सबसे पहले आपको प्रश्न नंबर 1 दिया गया है कि सही विकल्प चुनकर लिखिए, यानी आपको ये ऑप्शन वाले क्वेश्चन दिए गए हैं। टोटल 5 क्वेश्चन है इसमें, तो ये 5 क्वेश्चन आपको अच्छे से करने हैं और सारे क्वेश्चन आपके इम्पोर्टेंट हैं। इसमें जो पहला प्रश्न है, जो समीकरण आपको दिया गया है, इसके अंत अनंत जो हल है, सॉल्यूशन है, उनके हल होने की आपको शर्त बतानी है कि कौन सा हल है वो आपके अनंत हो सकता है। तो यहाँ पर तीनों की जो वैल्यू बराबर है वो हल होगा आपकी, तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट होगा। दूसरे में आपको समांतर श्रेणी माइनस का पाँच, माइनस का वन, थ्री, सात, इसका प्रथम पद और सार्वंतर आपको यहाँ पर बताना है। ओके, और तीसरा प्रश्न है एक निश्चित घटना की प्रायिकता। तो निश्चित घटना की प्रायिकता कितनी होती है आपकी, 1 होती है। और इसमें आपको P और Q के निर्देशांक x one, y one, x two, y two, इसको जोड़ने वाले रेखाखंड PQ के मध्य बिंदु के आपको निर्देशांक ज्ञात करने हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही होगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 5 में दो समरूप त्रिभुजें, उनकी भुजाओं का जो अनुपात है वो चार अनुपात नौ है। इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात आपसे पूछा है, तो क्षेत्रफलों का अनुपात कितना हो जाएगा आपके सोलह अनुपात इक्यासी। उसके बाद में दूसरा प्रश्न है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें पहला प्रश्न है रूट तीन एक कौन सी संख्या है, तो ये आपके अपरिमेय संख्या है। तो इस प्रकार से 5 क्वेश्चन भी आपको करने हैं। और उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में सत्य और असत्य लिखिए, यानी इनका जो आंसर है वो आपको सत्य और असत्य आपको देना है। और एक द्विघात बहुपद है उसके अधिक से अधिक दो शून्य हो सकते हैं। तो दो ही शून्य होंगे एक द्विघात बहुपद के, तो ये सत्य है। तो इस प्रकार से आपको ये सारे क्वेश्चन इसमें करने हैं। उसके बाद में प्रश्न नंबर चार में आपको सही जोड़ी बनानी है। यहाँ पर रूट में वन माइनस कोस स्क्वायर है, ये किससे मिलेगा? ये आपके कोस ए से मिलेगा। तो कोस ए कहाँ है? तो यहाँ है, तो इससे मिलाना है। और इस प्रकार ये सारे क्वेश्चन करने हैं, जिसमें दूसरा है one plus tan square A, one plus tan square A बराबर क्या होता है आपके सेक स्क्वायर ए। तो इस प्रकार से सारे क्वेश्चन इसमें करने हैं। उसके बाद में प्रश्न नंबर पाँच में प्रत्येक प्रश्न का जो उत्तर है वो एक वाक्य एक शब्द में लिखना है। वृत्त के त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल है वो क्या होता है आपके पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ। तो इस प्रकार से आपको करने हैं। और उसके बाद में छठा प्रश्न है जिसमें अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा आपको छियानवे और चार सौ चार का क्या निकालना है, एच सी एफ। सातवें प्रश्न में आपको द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस आठ के आपको शून्य निकालने हैं और अथवा वाला भी आप कर सकते हैं। आठवें प्रश्न में आपको दोनों बिंदुओं के बीच की जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, वो फाइंड करनी है। और नौवां प्रश्न है ये आपके प्रायिकता का है, यानी अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है। इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि एक इक्का होगा, एक इक्का नहीं होगा। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर टेन, ये भी प्रायिकता का है और अथवा में भी प्रायिकता का क्वेश्चन है आपके टेन पैंसठ बट्टे कोट पच्चीस, इसका आपको क्या निकालना है, मान। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर बारह है कि बिंदु ए और बी इनके निर्देशांक दे रखे हैं, इनको जोड़ने वाले रेखाखंड को समत्रिभाजित करने वाले जो बिंदु हैं उनके आपको निर्देशांक ज्ञात करने हैं। और अथवा में बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहां ए बी एक वृत्त का क्या है, व्यास है, जिसका केंद्र दे रखा है और बी के निर्देशांक दे रखे हैं। उसके बाद में प्रश्न नंबर तेरह और प्रश्न नंबर चौदह ये हैं आपके ज्यामिति के क्वेश्चन हैं, तो इनको भी आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आपके, सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच है वो एक क्या होगी, अपरिमेय संख्या, यानी एक इरेशनल नंबर है, ये आपको प्रूफ करना है। क्वेश्चन नंबर सोलह में बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस तीन के शून्य ज्ञात कीजिए, शून्य को तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की आपको जांच करनी है। अथवा में आपके भाग है, इसको भाग विभाजन एल्गोरिथम की सत्यता की आपको जांच करनी है और आपको भाग भी देना है। और प्रश्न नंबर सत्रह में निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए, यानी यहाँ पर दो समीकरण आपको दिए गए हैं, इनको आपको प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। और अथवा में आप विलोपन विधि, अगर आपको विलोपन विधि आती है तो विलोपन विधि से भी आप ज्ञात कर सकते हैं। और प्रश्न नंबर अठारह में एक एपी दे रखी है आपको, इसका अंतिम पद है उससे आपको दसवां ग्यारहवां पद निकालना है। और ये उन्नीस का प्रश्न है, ये बीसवां प्रश्न है। इस प्रकार से पूरा पेपर आपको अच्छे से सोल्व करना है। और यहाँ पर प्रश्न नंबर बाईस, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग कितना है, तीन सौ पैंसठ।
और अथवा में पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से समीकरण आपको हल करना, इसके मूल ज्ञात करने हैं। प्रश्न नंबर तेईस में ये आपको सिद्ध करना है और ये आपके प्रश्न नंबर चौबीस जो ज्यामिति का है, उसके बाद में प्रश्न नंबर पच्चीस, इसमें आपको क्रमशः छः सेमी, आठ सेमी, दस सेमी त्रिज्याओं वाले धातु के तीन गोलों को पिघलाकर एक बड़ा गोला बनाया जाता है। गो, जो गोला है, नया गोला है, उसकी आपको त्रिज्या ज्ञात करनी है। ये छब्बीसवां प्रश्न है जिसमें आपको माध्य ज्ञात करना है, यानी मीन ज्ञात करना है। और ये आपके अथवा में क्वेश्चन है जिसमें आपको माध्य ज्ञात करना है। तो जो आपको आता है वो आप कर सकते हैं। और मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और पूरा पेपर आपको एग्जाम से पहले अच्छे से तैयार करना है। अगर आपको पूरे में से पूरे नंबर लाने हैं half yearly exam 2021 में, तो ये पूरा पेपर आपको अच्छे से तैयार करना है।